स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel freedom factory study में। आज हम लोग पढ़ेंगे कक्षा 6 गणित अभ्यास 12 ए, ठीक है ना, वाणिज्य गणित भाग 1। इसका जो पहला सवाल दिया हुआ है कि निम्नलिखित प्रश्नों के, ठीक है ना, अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए, ठीक ना, उत्तर लिखना है और उस रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। मतलब जो रिक्त स्थान गैप में दिया हुआ है इसको हम लोग को भरना है। तो सबसे पहले हम लोग का दिया हुआ है अनुपात। तो अनुपात का मतलब समझ लीजिए और समानुपात का मतलब समझ लीजिए, दोनों का मतलब समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए कि ये हो जाता है हमारा यक्ष और ये वाई है, दोनों को बोलता है कि अनुपात के रूप में लिखिए। मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ। तो इसका मतलब होता है कि अनुपात का मतलब अगर लिखना है तो ये संबंधित चिन्ह लगा देंगे, वाई अनुपात हो जाएगा। लेकिन अगर दे देता है कि यक्ष वाई और जेड, फिर दे देता है ए, इसको दे देता है कि अनुपात और समानुपात दोनों में लिखिए। तो देखिए अनुपात तो हमारा ये हो जाएगा हमारा अनुपात का चिन्ह, यहाँ पे एक्स और वाई अनुपात में, और समानुपात का मतलब चार चिन्ह लगा देंगे, चार बिंदु लगाएंगे और जेड और फिर अनुपात में लगाएंगे वहाँ पे ए। समझिएगा ये दोनों के बीच में अनुपात और इन दोनों के बीच में क्या है, समानुपात, ठीक है ना। तो इस तरीके से बीच करके लगाते हैं। तो ये दोनों का मल्टीप्लीकेशन मतलब अंदर वाले का मल्टीप्लीकेशन बाहर वाले का मल्टीप्लीकेशन के क्या होता है, बराबर होता है। कहने का मतलब कि ए और यक्ष जो होगा इक्वल होगा हमारा वाई और जेड के। ये इसका तरीका है समझने का, समझ में आ गया। इस तरीके से इसको करना है। अब देखिए इसमें पहला सवाल लिखा हुआ उसको समझिए। बोला है कि 3 का 4 के साथ अनुपात, तो अनुपात जब बोला है तो 3 संबंध क्या हो जाएगा हमारा, 4 हो जाएगा, खत्म बात। बोला है कि 5 का 3 के साथ अनुपात, तो 5 तो है और यहाँ संबंध दिया ही है, तो इसका मतलब इसमें क्या भराएगा, 3, 5 संबंध 3 हो जाएगा। इसी प्रकार से 2 का 7 के साथ अनुपात, तो 7 तो इधर दे दिया, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या भराएगा, 2। अब देखिए 4 का, ठीक ना, से अनुपात, 4 संबंध क्या हमारा है, 7 है, मतलब 4 का 7 के साथ अनुपात है, ठीक है ना। दूसरा सवाल हमारा दिया हुआ है कि अनुपात में यहाँ पे व्यक्त कीजिए। इसमें क्या करना है हमको, अनुपात में व्यक्त करना है। अब देखिए अनुपात में जब व्यक्त करना है तो यहाँ पे 2 केजी दिया हुआ है, ठीक ना, 2 केजी और यहाँ पे 500 ग्राम, तो 1 केजी बराबर लिखेंगे 1 किग्रा बराबर 1 किग्रा, बात समझिएगा, 1 किग्रा बराबर 1000 ग्राम, 1000 क्या हो जाएगा हमारा ग्राम, ठीक ना। तो 2 किग्रा बराबर 2 किग्रा किग्रा बराबर यहाँ पे हो जाएगा हमारा 2000 ग्राम, 2000 ग्राम। अब 2000 ग्राम और 500 ग्राम दोनों को हम लोगों को अनुपात में लिखना है। देखिए कभी भी अगर ये किग्रा में तो ग्राम में बदलेंगे या ग्राम को किग्रा में बदल देंगे, दोनों में से बदलेंगे तभी जाकर के आप इसको लगा सकते हैं। ऐसे लगाएंगे अगर अनुपात में तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। तो इसको हम लोग को अनुपात में लिखना पड़ेगा, मतलब पहले 2 किग्रा है, दो दो किग्रा बराबर 2000 ग्राम, तो पहले लिखेंगे 2000 ग्राम, अनुपात में यहाँ पर हो जाएगा 500 ग्राम, 500 ग्राम, एक जीरो दो जीरो, एक जीरो दो जीरो, पाँच से इसको कटाएंगे तो पाँच से कितनी बार में कट जाएगा, पाँच चौके बीस, अगर पाँच से इसको कटाएं तो पाँच से इसको भी कटाएंगे, तो यहाँ पाँच एकम पाँच, मतलब चार संबंध एक के अनुपात में होगा और यही इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको आपको करना है, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत है आप लोगों को, यहाँ पे इस तरीके से इसको आप करिएगा, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसके यहाँ पे दूसरे सवाल को देखते हैं। पाँच का बारह के साथ अनुपात, तो पाँच का बारह के साथ अनुपात दिया हुआ है, कटने वाला है नहीं, तो पाँच संबंध क्या हो जाएगा हमारा बारह, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। देखिए, और ये नंबर दिया हुआ, किग्रा उग्रा नहीं दिया, मीटर दिया नहीं, सेंटीमीटर दिया, बस नंबर दिया हुआ, इसलिए इसको डायरेक्ट हम लोग इसको इस तरीके से कर लेंगे।
यदि आप लोगों को हमारी यह वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें।
ठीक है, अब हम लोग चलते हैं इसके अगले सवाल को देखते हैं कि अगला सवाल है कैसे। दूसरे का जो तीसरा दिया हुआ है कि तेरह का पचहत्तर से, ठीक ना, तेरह का पचहत्तर से अनुपात बताना है। तो तेरह से तेरह का पचहत्तर से जब अनुपात हम लोग बताएंगे तो कितना हो जाएगा, देख लीजिए इसमें तेरह का पचहत्तर से अनुपात अगर बताते हैं हम लोग तो यहाँ पे हो जाएगा तेरह और पचहत्तर कटने वाला नहीं है तो संबंध कितना हो जाएगा हमारा पचहत्तर, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इसको करना है। अब देखिए यहाँ पे 108 का 25 में दिया हुआ है, 125, ठीक ना, तो 108 और संबंधित कितना हो जाएगा हमारा, सॉरी 108 और संबंधित कितना हो जाएगा हमारा 125, ठीक ना, 125, और ये इसका क्या हो जाएगा हमारा अनुपात में हो जाएगा, और ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इसको आपको करना है। फिर यहाँ पे दिया हुआ हमारा तीसरा कि निम्नलिखित तालिका को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए, निम्नलिखित तालिका को अपनी अभ्यास पुस्तिका में लिखिए और रमेश तथा सीमा के प्रत्येक विषय के प्राप्तांकों का अनुपात लिखिए। इन दोनों के प्रत्येक के मतलब कि हम लोगों को अनुपात लिखना है, प्रत्येक के क्या करना है हमको अनुपात को लिखना है। तो आप चाहें तो इसको कट करके भी लिख सकते हैं, कट करके ही लिखेंगे। देखिए यहाँ पे क्या है कि साठ और तिरपन कट नहीं रहा तो ऐसे लिख दिया। अब यहाँ पे देखिए तिरपन और यहाँ पे दिया हमारा पैंसठ, तो सिक्सटी फाइव और यहाँ पे कितना दिया हमारा सिक्सटी फाइव संबंधित, सॉरी फिफ्टी थ्री है, पहले फिफ्टी थ्री है तो पहले फिफ्टी थ्री लिखेंगे, फिफ्टी थ्री माफ करिएगा, यहाँ पे भर लीजिएगा, यहाँ पे लिख दे रहा हूँ मैं फिफ्टी थ्री, कट कर दीजिए ना डायरेक्टली, दिमाग क्यों लगाना। फिफ्टी यहाँ पे हो जाएगा हमारा थ्री, ठीक ना, और अनुपात यहाँ पे सिक्सटी फाइव है तो सिक्सटी फाइव कर लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ गणित में क्या हो जाएगा पचहत्तर और बासठ दिया हुआ है, तो गणित में क्या हो जाएगा हमारा पचहत्तर और बासठ, मतलब कि सेवेंटी फाइव और अनुपात में यहाँ पर हो जाएगा सिक्सटी का टू, ठीक है ना, इस तरीके से। अब अगला वाला देख लीजिए, यहाँ पे दिया हमारा कितना अड़तालीस, और कितना दे दिया हमारा अड़तालीस के बाद दे दिया हमारा यहाँ पे पचपन, तो यहाँ पे जाएगा अड़तालीस और यहाँ पे जाएगा संबंध पचपन, अड़तालीस संबंध कितना हो जाएगा हमारा पचपन। कटने लायक नहीं है, जब कटने लायक नहीं है तो क्या करेंगे हम लोग, नहीं कटाएंगे, ठीक ना। अगर कटने लायक नहीं है तो क्या करेंगे हम लोग, नहीं कटा पाएंगे, ठीक है।
अब देखिए अगला सवाल यहाँ पे दिया तिरसठ और इकहत्तर, तो उसी तरीके से तिरसठ और इकहत्तर भी क्या है, कटने लायक नहीं है, तो इसको भी ऐसे ही कर लेंगे, तिरसठ और इकहत्तर, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको क्या कर पाएंगे, भर पाएंगे, ठीक है। इस तरीके से क्या करना होगा आपको, ये भरना होगा, ठीक है। सेम इसी तरीके से आपको करना है। तो ये हमारा जो तीसरा सवाल हुआ खत्म। अब हम लोग इसके क्या करेंगे, चौथे सवाल को देखते हैं। यहाँ पे मिस्टेक है, देख लीजिएगा, ठीक है। ये तिरपन संबंधी कितना हो जाएगा, पैंसठ, जो अनुपात में दिया हुआ उस तरीके से हम लोग इसको कर लिए, ठीक है। अब हम लोग अगला सवाल को देखते हैं। चौथा सवाल हमारा दिया हुआ है कि एक आयताकार खेत की लंबाई उनतीस मीटर और चौड़ाई पच्चीस मीटर है। खेत की लंबाई और चौड़ाई का अनुपात के रूप में लिखिए। तो मान लीजिए यहाँ पे लिखेंगे खेत की, यहाँ पे लिख दीजिए खेत की, यहाँ पे हो जाएगा हमारा लंबाई बराबर, लंबाई दिख रहा है आप लोगों को, लंबाई बराबर ट्वेंटी नाइन मीटर, उनतीस मीटर। यहाँ पे लिख देंगे फिर से हम लोग खेत की, यहाँ पे हो जाएगा चौड़ाई बराबर, चौड़ाई, चौड़ाई बराबर, यहाँ पे हो जाएगा कितना हमारा, चौड़ाई बराबर पच्चीस, यहाँ पे हो जाएगा हमारा मीटर, पच्चीस मीटर। अब लंबाई और चौड़ाई का अनुपात, यहाँ पे लिखे लंबाई, लंबाई, ठीक ना, तथा चौड़ाई का, यहाँ पे दूसरा चौड़ाई का अनुपात, चौड़ाई का अनुपात क्या हो जाएगा हमारा, तो यहाँ पे लंबाई कितना दिया हमारा उनतीस, अनुपात कितना हो जाएगा, चौड़ाई कितना हो जाएगा पच्चीस, तो यह हो जाएगा पच्चीस। और इसी तरीके से इसको हमको लिखना था। ये हो गया हमारा चौथा सवाल खत्म, ठीक है। बहुत ही आराम से बता रहा हूँ, इसको ध्यान से देखेंगे, कुछ विशेष नहीं है, कर लेंगे आप लोग आराम से करेंगे तो, ठीक है। अब हम लोग इसमें क्या करते हैं कि चौदह पद, मतलब कि पांचवा सवाल को देखते हैं। देखिए, निम्नलिखित सारणी को अभ्यास पुस्तिका में लिखिए और रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए। बात को समझिएगा, यहाँ पे रिक्त स्थानों को भरना है, इसको पूर्ति करना है। तो जो इसमें आगे वाला फर्स्ट नंबर का होता है उसको बोलते हैं पूर्व पद, और जो बाद में होता है उसको बोलते हैं उत्तर पद। मतलब जो बाद होता है ना उसको उत्तर ही बोलते हैं, क्योंकि प्रश्न पहले आता है उसके बाद उत्तर आता है। तो ये वाला क्या होता है हमारा पूर्व पद, और ये वाला क्या होता है हमारा उत्तर पद होता है, ठीक ना। तो प पहले प्रश्न से, पूर्व से पहले प्रश्न को याद रखिएगा, उत्तर से हम लोग बाद वाले पद को याद रखेंगे बाद में, ठीक है ना। ये समझने के लिए बता रहा हूँ कि प्रश्न पहले आता है इसलिए पूर्व पद पहले आएगा, और उत्तर बाद में आता है इसलिए उत्तर पद बाद में आएगा। तो पहले हमारा क्या, हमारा ये पूर्व पद क्या हो जाएगा सात, और उत्तर पद क्या हो जाएगा इसमें तब हमारा आठ। उसी प्रकार से उत्तर पद इसमें क्या है इक्कीस, तो यहाँ पे पूर्व पद कितना हो जाएगा हमारा तेरह। इसमें देख लीजिए, इसमें पूर्व पद और उत्तर पद दोनों भरना है, तो पूर्व पद इसमें क्या है हमारा तिहत्तर, और उत्तर पद क्या हमारा यहाँ पे पचहत्तर, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा पचहत्तर नहीं पचासी, सॉरी तिहत्तर और पचासी। यह हमारा पांचवा सवाल हुआ खत्म। अब हम लोग इसके अगले सवाल छठे सवाल को देखते हैं, और देखने के बाद इसको सॉल्व करते हैं कि छठा सवाल होगा कैसे। छठा सवाल हमारा दिया हुआ है कि निम्नांकित अनुपातों को व्युत्क्रम में लिखिए, ठीक ना। व्युत्क्रम मतलब क्या होता है, उल्टा। व्युत्क्रम मतलब उल्टा। देखिए पहली बात के अनुपात को दो तीन पार्ट्स में लिख लेते हैं हम लोग, इसमें समझ लेते हैं। अनुपात को देखिए, अनुपात में अगर मान लीजिए कि तीन संबंध चौदह दिया है, मैं समझाने के लिए बता रहा हूँ, तीन संबंध चौदह दिया है, तो इसको हम लोग यहाँ पे तीन बट्टे में चौदह भी लिख सकते हैं। और इसका जब व्युत्क्रम करना होगा तो हम क्या कर सकते हैं, व्युत्क्रम मतलब उल्टा, चौदह बट्टे में कितना कर लेते हैं हम लोग तीन, उसी प्रकार से, ठीक ना, अगर तीन संबंध चौदह मतलब तीन अनुपात चौदह दिया है और इसका व्युत्क्रम बोलेगा तो कितना कर लेंगे हम लोग, चौदह अनुपात कितना कर लेंगे हम लोग, तीन। बात समझ में आ गया ना। तो इसी तरीके से पहले को बोला हमारा कि तीन संबंध चौदह का व्युत्क्रम अनुपात, ठीक ना, व्युत्क्रम क्रम अनुपात, ठीक है ना, यहाँ पे लिखेंगे हम लोग अनुपात। तो व्युत्क्रम अनुपात कितना हो जाएगा हमारा, चौदह संबंधी यहाँ पे हो जाएगा हमारा तीन, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरीके से इसको हमको करना है, ठीक है। बात समझ में आ गया। ये समझाने के लिए था, यहाँ से ये तक समझाने के लिए था। दूसरा इसी में दे दिया हमारा क्या चीज कि पंद्रह संबंध यहाँ पर हो जाएगा हमारा सत्रह का व्युत्क्रम अनुपात, ठीक ना, व्युत्क्रम, व्युत्क्रम, ठीक है ना, व्युत्क्रम। तो इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा हमारा, सत्रह संबंध कितना हो जाएगा हमारा पंद्रह, और यही इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार से पच्चीस दिया हुआ हमारा, तो पच्चीस संबंध मतलब अनुपात यहाँ पे सैंतीस का व्युत्क्रम, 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 जब इसका व्युत्क्रम करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा सैंतीस संबंध कितना हो जाएगा हमारा पच्चीस हो जाएगा, और ये इसका क्या हो जाएगा हमारा आंसर हो जाएगा। इस तरीके से इसको आपको करना है। अगला हमारा दे दिया हमारा पचहत्तर संबंध सड़सठ, तो पचहत्तर संबंध अगर सड़सठ दिया हुआ है यहाँ पे पचहत्तर संबंध सड़सठ, तो इसका मतलब पहले हम लोग लिखेंगे पचहत्तर संबंध सिक्सटी सेवन सड़सठ का व्युत्क्रम, व्युत्क्रम अनुपात, ठीक ना, व्युत्क्रम दिख रहा है आप लोगों को व्युत्क्रम। तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे यहाँ पे सिक्सटी सेवन संबंध कितना कर लेंगे हम लोग पैंसठ, ठीक ना, पैंसठ संबंध सिक्सटी सेवन था तो इतना कर लेंगे, और यही इसका क्या हो जाएगा आंसर। तो इस तरीके से इसको आपको करना है, ठीक है ना। यदि आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। अभी सातवां सवाल बचा हुआ है, सातवां सवाल भी बता रहा हूँ, ठीक है ना। <coughs> सॉरी, आप लोग अगर, अगर कोई भी अगर बात करना चाहते हैं सब्जेक्ट से रिलेटेड तो आप हमारे Instagram आईडी फ्रीडम इफेक्टिव, ठीक ना, F R double E F R, ठीक ना, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, F R double E D O M dash affective, affective dash studies, studies, इस पे आप जा करके आप यहाँ पे फॉलो कर लीजिए, और कुछ भी हो तो आप वहाँ पे मैसेज करिए, ठीक है ना। जो भी सब्जेक्ट से रिलेटिव हो वहाँ पे हम आपको बता सकते हैं, ठीक है ना, या बात कर सकते हैं उस विषय पर। या आप कुछ और भी चाहते हो, जैसे कि मान लीजिए साइंस पढ़ना चाहते हो, ठीक है ना, या फिर कोई और सब्जेक्ट इंग्लिश उंग्लिश पढ़ना चाहते हो, या फिर कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं, तो आप वहाँ पे मैसेज करिए, ठीक है ना। मैं वहाँ पे आप लोगों की मतलब बात को सुनूंगा और कुछ भी अगर होता है तो वहाँ पे बता दूंगा, आप लोगों को आंसर जवाब दे दूंगा।
कि क्या कर सकता हूँ, वहाँ पे पढ़ा दूंगा, नहीं पढ़ाऊँगा, या फिर कब वीडियो दूंगा, ठीक है ना। ये सारी चीज़ें हम यहीं पे आप लोगों को Instagram आईडी पर आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। अब देखिए इसका सातवां सवाल देख लीजिए। यहाँ पे लिखा है कि प्रथम पद और द्वितीय पद बताइए। प्रथम पद, तो पहले पद को हम लोग प्रथम और दूसरे सेकंड पद को द्वितीय पद। प्रथम इसको बोलते हैं हम लोग पूर्व पद, इसको बोलते हैं हम लोग उत्तर पद। पीछे हम लोग पढ़े हैं अभी हम लोग कि इसको पूर्व पद बोलते हैं, इसको उत्तर पद बोलते हैं। उसी प्रकार से इसको प्रथम पद बोलेंगे, इसको द्वितीय पद बोलेंगे। अब समझा गया? तो इसमें बताना है आपको कि प्रथम पद कौन सा होगा और द्वितीय पद कौन सा होगा। तो लिखेंगे प्रथम पद, ठीक ना, प्रथम पद पद बराबर यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा तीन, और द्वितीय पद क्या हो जाएगा हमारा द्वितीय, ठीक ना, द्वितीय पद पद बराबर कितना हो जाएगा हमारा सात। यहाँ पर हो जाएगा हमारा प्रथम पद, प्रथम पद बराबर हो जाएगा हमारा चार, और द्वितीय पद बराबर, द्वितीय, ठीक ना, पद बराबर, पद बराबर क्या हो जाएगा हमारा ग्यारह, और इसमें हो जाएगा हमारा प्रथम पद, ठीक ना, प्रथम पद बराबर हो जाएगा हमारा थर्टीन, और द्वितीय पद बराबर, द्वितीय, ठीक ना, द्वितीय पद बराबर यहाँ पर हो जाएगा ट्वेंटी का सेवन। इसी तरीके से आपको इसको बताना था। तो आज के लिए इतना ही, अगले वीडियो में अगला चैप्टर देखेंगे।